How to export tissue paper from India. Hindustan से हम tissue paper आ, कैसे export कर सकते हैं, बहुत जबरदस्त ये वीडियो होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं rajeevsaini, international business trainer and motivational speaker. दोस्तों मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल जहां पे import export नॉलेज को हम क्रिटिकल नहीं सिंपल बनाते हैं। तो फ्रेंड्स एक इंटरेस्टिंग टॉपिक आज आपके लिए लेके आए, how to export tissue paper from India. Hindustan से tissue paper हम कैसे export कर सकते हैं। गवर्नमेंट भी उसमें कुछ चाहती है कि गवर्नमेंट भी उसमें डिमांड आपको बेनिफिट्स दे रही है, क्या कुछ गवर्नमेंट चाहती है कि हिंदुस्तान से ज़्यादा से ज़्यादा tissue paper export हो। डिमांड कहाँ कहाँ पे, कौन कौन सी वो कंट्री जिसमें सबसे ज़्यादा import हो रहा है tissue paper का, इसमें ग्रोथ पोटेंशियल क्या है, एचएस कोड क्या है, ईपीसी export प्रमोशन काउंसिल क्या है, टॉप कंपिटिटर कंट्रीज कौन कौन सी जिसके साथ में हमारा प्राइसिंग एंड क्वालिटी का कंपटीशन होने वाला है। यही सभी क्वेश्चंस का आंसर लेकर छोटी से वीडियो में बने रहे हमारे साथ। सबसे पहला हमारा पॉइंट है Government benefits. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ गवर्नमेंट भी बेनिफिट इसमें दे रही है। गवर्नमेंट भी चाहती है कि हिंदुस्तान से ज़्यादा से ज़्यादा export हो, ज़्यादा से ज़्यादा स्पेशली tissue paper का ज़्यादा export हो। तो tissue paper के लिए जो उनकी ईपीसी है या फिर जो गवर्नमेंट की और ऑर्गेनाइजेशन है वो सब आपको बेनिफिट दे रही है। तो Government benefits में सबसे पहले पायदान पे आता है डीबीके ड्यूटी ड्रॉबैक, जो कि आपको कस्टम द्वारा दिया जाता है। तो डीबीके कितना मिल रहा है, डीबीके यहाँ पे आपको 1.3% मिल रहा है, 1.3% of your commercial invoice value, proforma invoice नहीं, कॉमर्शियल इनवॉइस वैल्यू का 1.3% आपको मिल रहा है डीबीके ड्यूटी ड्रॉबैक, जो कि आपको कस्टम द्वारा दिया जाता है। आपका 10 लाख का कंटेनर, 20 लाख का, 5 लाख का, 8 लाख का, जितना भी आपका शिपमेंट है उसका जो कॉमर्शियल इनवॉइस वैल्यू है उसका 1.3% आपको डीबीके मिल रहा है। और क्या चाहिए, जो कि डायरेक्ट आपको कस्टम द्वारा दिया जाता है। अगर मैं आईईएस की बात करूं, यानी इंटरेस्ट इक्वलाइजिंग स्कीम, यानी आप कहीं से अगर लोन लेते हैं तो उसमें गवर्नमेंट आपको कुछ मदद करती है, ईएमआई पे करने में कुछ परसेंटेज आपको देती है। तो अगर आप एमएसएमई है, एमएसएमई इसलिए मैं बोलता हूं कि एमएसएमई आप अपना रजिस्ट्रेशन करा के रखिए, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, कोई उसके लिए ज़्यादा खर्चा करने की आपको जरूरत नहीं है। अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं या फिर एक एमएसएमई में रजिस्टर है तो एमएसएमई को 3% मिलता है। और अगर आप मर्चेंट exporter हैं, मतलब एमएसएमई में आपका रजिस्ट्रेशन नहीं है, आप मर्चेंट exporter हैं तो आपको 2% मिलता है। तो 1% का यहाँ डिफरेंस हो जाता है। अगर मैं बात करूँ बेसिकली आरओडीटीपी की, रोड टेप जो पहले एमईआईएस था, अभी वो एमईआई से हटके आरओडीटीपी हो गया, यानी road tape remains of duties and taxes on export product. तो बेसिकली रोड टेप आपको यहां मिल रहा है 1.1% ऑफ योर एफओबी वैल्यू, जो आपका फ्री ऑन बोर्ड वैल्यू है उसका 1.1% मिल रहा है आपको आरओडीटीपी रोड टेप, जो कि पहले एमईआईएस था। अगर मैं बात करूं डिमांड की, यानी वो कौन-कौन सी कंट्री जो इसमें जिसमें सब, सबसे ज्यादा इसका import हो रहा है, उससे पहले बता दूं बेसिकली जो हमारा ट्रेनिंग होता है ऑनलाइन भी होता है, ऑफलाइन भी होता है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। डेट पता कीजिए कि अभी ऑनलाइन की डेट कौन सी है इस मंथ की, ऑफलाइन की कौन सी है इस मंथ की डेट, और आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें सिखाते हैं कि आप बायर कैसे फाइंड करते हैं, बायर को वेरीफाई कैसे करते हैं, कोई पार्टी फ्रॉड तो नहीं, उसको कैसे आप आइडेंटिफाई करते हैं, पेमेंट टर्म क्या होती है, इनको टर्म क्या होती है, मिलने से पेमेंट टर्म क्या है, कस्टम क्लियरेंस कैसे होता है, प्रॉफिट मार्जिन कैसे इंक्रीज करते हैं, गवर्नमेंट क्या क्या आपको इंसेंटिव देती है, जैसे हमने अभी इंसेंटिव बेनिफिट्स की बात की है, तो क्या किस तरह कितना इन्वेस्टमेंट लगता है, कितना टाइम लगता है, क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन लगती है, पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको सिखाते हैं। आपको हंड्रेड परसेंट ट्रेन करने की गारंटी रहती है और ट्रेनिंग के बाद में भी आपके पास में हेल्प डेस्क सपोर्ट रहता है। अगर मैं डिमांड की बात करूँ, वो कौन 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 सी कंट्री है जो इसका सबसे ज़्यादा इंपोर्ट कर रही है, उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है USA, United State of America, जो हमेशा राजा की तरह इंपोर्ट करता है और export भी करता है। तो यूएसए कितना इंपोर्ट करा है, यूएसए 2.89 बिलियन यूएस डॉलर। देखिए आपको छोटा सा लग रहा है कि toilet paper, tissue paper एक छोटा सा आइटम है, छोटा सा प्रोडक्ट है, लेकिन बहुत जबरदस्त की इसकी डिमांड है और हिंदुस्तान इसमें बेसिकली बहुत पीछे है। इसमें हमें आगे बढ़ने की जरूरत है क्योंकि हिंदुस्तान में ज़्यादा tissue paper use नहीं होते, लेकिन अमेरिकन कंट्री, यूरोपियन कंट्री में बहुत ज़्यादा इसका डिमांड है और बहुत ज़्यादा, क्योंकि वहाँ पर ठंडी ज़्यादा होती है तो tissue paper का ज़्यादा यूज होता है। यूएसए की बात करें, यूएसए कितना इंपोर्ट करा है, यूएसए 2.89 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है tissue paper. वो इंपोर्ट भी करता है और export भी करता है। जर्मनी नंबर टू पे आता है, जर्मनी 2.06 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट करा है। जर्मनी इसका export भी करता है और इसका इंपोर्ट भी करता है। तो जर्मनी इंपोर्ट कर रहा है 2.06 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर tissue paper. अगर आपके पास tissue paper है तो आप यूएसए को टारगेट कर सकते हैं, जर्मनी को टारगेट कर सकते हैं। और third number top importer country में फ्रांस आता है, तो फ्रांस 1.47 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है tissue paper का from different different country into France. अगर कनाडा की बात करें, कनाडा भी यहां पीछे नहीं है, कनाडा 1.32 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है tissue paper का। अगर आपके पास में tissue paper है तो आप कनाडा को भी टारगेट कर सकते हैं। यूके की बात करें, यूनाइटेड किंगडम, तो यूके 1.25 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर इंपोर्ट कर रहा है tissue paper का। अगर आपके पास में tissue paper है तो इन टॉप फाइव इंपोर्टिंग कंट्री को आप tissue paper export करके हिंदुस्तान का export बढ़ा सकते हैं। अगर नए साल में आप सक्सेसफुल exporter बनना चाहते हैं तो सही मेंटर चूज करके आप इनके साथ में काम कर सकते हैं और आप आगे बढ़ सकते हैं, आप सक्सेसफुल exporter बन सकते हैं। अगर मैं एचएस कोड की बात करूं, ये प्रोडक्ट कौन से एचएस कोड में आता है, बेसिकली ये 48 नंबर चैप्टर में आता है और सब चैप्टर इसका 23 है। ये हम अपनी ट्रेनिंग में भी डिटेल में समझाते हैं कि एचएस कोड क्या होता है। तो बेसिकली इसका एचएस कोड बन जाता है four eight two three nine zero nine zero. तो बेसिकली इसको आप रिसर्च भी कर सकते हैं। अगर मैं ग्रोथ पोटेंशियल की बात करूं कि सर आपने ये तो बता दिया कि इसका डिमांड है, लेकिन इसका ग्रोथ पोटेंशियल क्या है, इसका सीएजीआर क्या है, अभी इसका कितना मार्केट है, आगे कितना मार्केट एक्सपेक्टेड दिखाई दे रहा है। तो इसका अगर वर्ल्ड मार्केट की अगर अभी बात करूं कि अभी इसका वर्ल्ड मार्केट कितना है, तो world market of tissue paper is 73.98 billion US dollar and that is expected to grow up to 119.26, 119.26 billion US dollar by 2028, यानी भी 2023 चल रहा है। आज पहला ही दिन है, जनवरी का पहला दिन है बेसिकली। तो 2000 ये जो वीडियो बना रहे हैं हम, पहला दिन फर्स्ट जनवरी को बन रहा है, जहां सब लोग अपना हैप्पी न्यू ईयर मना रहे हैं। हम आपके साथ में नॉलेज शेयर करके हैप्पी न्यू ईयर मना रहे हैं। तो बेसिकली 2023 से 2028 यानी इन पांच साल के बाद ये मार्केट होने जा रहा है tissue paper का वर्ल्ड मार्केट 119.26 बिलियन यूएस डॉलर का। एट ए सीएजीआर जो कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट होता है वो ये प्रोडक्ट दिखा रहा है 6.18%, 6.18%। मैं हमेशा अपने लेक्चर, अपने वेबिनार, अपने किसी भी प्लेटफॉर्म पे कोई बात, कोई भी जहां पे मुझे मौका मिलता है तो वहां पे मैं हमेशा बताता हूं कि जिस भी प्रोडक्ट का CAGR compounded annual growth rate 5% के ऊपर होता है तो उस प्रोडक्ट को अच्छा माना जा, जाता है, उसमें आप काम कर सकते हैं, अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं ईपीसी की बात करूं, export प्रमोशन काउंसिल, तो मेरे से पहले आप ही बता देंगे कि सर इसमें कैपेक्सी लगने वाला है, यानी the chemical and allied product export promotion council, जिसका आरसीएमसी रजिस्ट्रेशन का मेंबरशिप सर्टिफिकेट आप बेसिक वाला ten thousand five hundred, ten thousand five hundred rupees देके आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। पूरा ऑनलाइन सिस्टम रहता है, अपेडा का भी ऑनलाइन, बहुत सारी जो ईपीसी है export प्रमोशन काउंसिल, उनका जो रजिस्ट्रेशन है यानी उनका जो मेंबरशिप सर्टिफिकेट है जिसको आरसीएमसी बोलते हैं, रजिस्ट्रेशन का मेंबरशिप सर्टिफिकेट, सब ऑनलाइन है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। और मैं हमेशा अपने लेक्चर में बताता हूं, अपने वीडियो में बताता हूं या अपनी ट्रेनिंग में भी बताता हूं कि आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, exporter को कहीं जाने की जरूरत नहीं, इवन पोर्ट पे भी आपको जाने की जरूरत नहीं है। सीएचएस उसका काम है, उसको आप फीस दीजिए, वो सब आपको आपका काम करके देगा, आपके एम्प्लॉय काम करेंगे, आपको कहीं अपने ऑफिस से बाहर जाने की जरूरत नहीं। आप फैमिली के साथ में रहिए, एंजॉय कीजिए, न्यू ईयर मनाइए और आपका business आगे चलता रहेगा। सिस्टम डेवलप कीजिए। अगर मैं टॉप कंप्यूटर की कंट्री कंपटीटर की बात करूं, यानी वो कौन कौन सी कंट्री है जो इसका सबसे ज्यादा export कर रही है, जिसके साथ में हमारा प्राइसिंग एंड क्वालिटी का कंपटीशन होने वाला है, तो उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है चाइना। चाइना यहां भी सबसे ज्यादा export कर रहा है tissue paper का। देखिए चाइना कितना export कर रहा है। चाइना यहां पे 4.25 बिलियन यूएस डॉलर का export कर रहा है, बहुत बड़ा export कर रहा है चाइना यहां पे। चाइना यहां पे वर्ल्ड में नंबर वन पे है exporter के, सबसे ज्यादा export कर रहा है। और चाइना को यहां बीट करना हमारे लिए नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो पा रहा है। इसलिए मेरा हाथ जोड़ के नम्र निवेदन है, जो हमारे भाई बहन, जो हमारे लेडीज एंड जेंटलमैन जो भी काम कर रहे हैं tissue paper में या tissue paper का export करते हैं या tissue paper का मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, वो ज्यादा से ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग करें, आपका कॉस्ट को जो कॉम्पिटिटिव बनाइए इंटरनेशनल मार्केट में, और आप इसको लेके जाइए इंटरनेशनल मार्केट में, अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा और आप इसमें चाइना को बीट करने में हमारी मदद कीजिए। तो चाइना 4.25 बिलियन डॉलर का पर ईयर export कर रहा है from China to different different country, specially European country और अमेरिकन कंट्री। अगर मैं सेकंड नंबर की बात करूं जर्मनी, जर्मनी इसका import भी करता है और export भी करता है, तो जर्मनी 2.7 बिलियन इस डॉलर का पर ईयर export कर रहा है। अगर थर्ड नंबर की बात करूं तो पोलैंड आता है। पोलैंड बेसिकली 1.68 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर export कर रहा है tissue paper का। अगर मैं यूएसए की बात करूं, जिसे मैंने पहले बताया था कि यूएसए इसका import भी करता है, export भी करता है, तो यूएसए कितना export कर रहा है? यूएसए 1.65 बिलियन यूएस डॉलर का export कर रहा है tissue paper का। अगर इटली की बात करूं तो इटली भी इसका export करता है। इटली 1.31 बिलियन यूएस डॉलर का पर ईयर export कर रहा है tissue paper का। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद है जरूर आप इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसको जरूर शेयर कीजिए। हर एक उस हिंदुस्तानी को शेयर कीजिए जो कि tissue paper का export करना चाहता है। हर एक उस हिंदुस्तानी को शेयर कीजिए जो कि जॉब कर रहा है, business में आना चाहता है, जॉब कर रहा है, डायरेक्ट इंटरनेशनल मार्केट में आना चाहता है। और मेरे द्वारा दी गई जानकारी में अगर कुछ छूट गया, कुछ रह गया, उसमें कुछ आप एडिशनल वैल्यू ऐड करना चाहते हैं तो हम इंतजार करेंगे आपका कमेंट बॉक्स में। और आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए वो भी आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं कि नेक्स्ट वीडियो आपको कौन से टॉपिक पे चाहिए। और हमेशा की तरह से खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, ग्रो करते रहिए, लाइफ में एंजॉय कीजिए और हैप्पी न्यू ईयर मनाइए, फैमिली को टाइम दीजिए, business अपनी स्पीड से चलता रहेगा। Thank you, thank you very much.
Subscribe our channel and press the bell icon to get the all new notification of the videos. Thank you.